हेलो, आज हम एक नए Vertex FX client side indicator के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसे डायनामिक ज़ोन RSI कहा जाता है। डायनामिक ज़ोन RSI क्या है और हम अपने व्यापार के लिए इस संकेत का उपयोग कैसे कर सकते हैं, चलो देखते हैं। सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि इस संकेत को कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। आपको टर्मिनल टैब से ट्रेडिंग टर्मिनल के अंदर या मैनुअल www.vstore.co से संकेतक डाउनलोड कर, कर सकते हैं। यदि आप vStore tab के संकेतक डाउनलोड कर रहे हैं तो राइट क्लिक करें और चुनें डाउनलोड करो और इंस्टॉल करो। डाउनलोड के बाद सूचक नेविगेटर पैनल में उपलब्ध है। यदि आप vStore website से इंडिकेटर डाउनलोड करते हैं तो आपके इस VertexFX टर्मिनल सॉफ्टवेयर के फोल्डर में रखना चाहिए। आमतौर पर पाथ आपकी प्राथमिक डिस्क होगी, जो कि सामान्य स्थिति में सी फोल्डर है। आपकी सी फोल्डर के अंदर अपना यूजर्स फोल्डर ओपन करो और user name folder, app data, roaming, Vertex FX client terminals, Vertex FX trader 11, VTL 11, local VTL script. अब अपने संकेत को यहाँ पेस्ट करें और अपने टर्मिनल पर वापस जाइए। डायनामिक ज़ोन RSI एक शक्तिशाली VertexFX client side indicator है जो आरएसआई और बोलिंजर बैंड पर आधारित है, जिसका उपयोग बाजार में झूलों की पहचान करने के लिए किया जाता है। आरएसआई संकेतक वर्तमान प्रवृत्ति और इसकी ताकत ताकत की पहचान करने में उपयोगी है। जब आरएसआई बाहर निकलता है और उठने शुरू होता है तो ये ये एक तेजी की प्रवृत्ति की संकेत देता है। इसके विपरीत जब आरएसआई सबसे ऊपर होता है और गिरने शुरू होता है तो इसका अर्थ है मंदी की प्रवृत्ति शुरू होता है। बोलिंजर बैंड मानक विचलन के आधार पर मूल्य के लिए एक व्यापारिक सीमा प्रदान करता है। डायनामिक ज़ोन RSI इंडिकेटर इन दोनों संकेतकों को मिलाकर प्रवृत्ति का एक समग्र अवलोकन प्रदान करता है। जब आरएसआई निचले बैंड के नीचे होता है तो रुझान मंदी का होता है। जब आरएसआई नीचे से निचले बैंड के ऊपर से गुजरता है तो इसका एक तेजी की प्रवृत्ति की शुरुआत माना जाता है। इसी तरह जब आरएसआई ऊपरी बैंड के ऊपर होता है तो प्रवृत्ति तेज होती है। जब आरएसआई ऊपर से ऊपरी बैंड के नीचे से गुजरती है तो इसे एक मंदी की प्रवृत्ति की शुरुआत माना जाता है। बाई और एग्जिट शॉर्ट। जब डायनामिक ज़ोन RSI नीला नीचे के निचले बैंड के ऊपर से पार हो जाता है तो लॉन्ग दर्ज करें, शॉर्ट और exit long. Dynamic zone RSI ऊपर के बैंड से नीचे जाने पर शॉर्ट दर्ज करें। Thanks for watching the video और अगर आप इस वीडियो को पसंद आया तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।